वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और जानते हैं पीएम मोदी द्वारा किए हुए हैं काम। पीएम मोदी जी के मुख्य कार्य। गुजरात के मुख्यमंत्री एवं प्रधानमंत्री दोनों के रूप में मोदी जी ने कई सारे महत्वपूर्ण फैसले लिए एवं इनके कार्यकाल में लिए गए कुछ फैसलों की जानकारी इस प्रकार है। भूमिजल संरक्षण प्रोजेक्ट। गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में उनके शासन के दौरान सरकार ने भूमिजल संरक्षण प्रोजेक्ट के निर्माण का समर्थन किया। इससे बीटी कॉटन की खेती में मदद मिली, जिससे नल कूपों से सिंचाई की जा सकती थी। इस तरह से गुजरात बीटी कॉटन का सबसे बड़ा उत्पादक बन गया। नोटबंदी। प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान मोदी जी ने नोटबंदी जैसा बहुत ही अहम फैसला लिया, जिसके तहत मोदी जी ने 500 एवं 1000 के पुराने नोट बंद कर दिए एवं इसके स्थान पर 2000 एवं 500 के नए नोट जारी किए। यह मोदी जी द्वारा लिया गया एक ऐतिहासिक फैसला था। जीएसटी। नरेंद्र मोदी जी ने नोटबंदी करने के बाद देश में जितने भी टैक्स लगाए जाते थे, उन्हें एक साथ सम्मिलित कर दिया और एक टैक्स जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स लागू किया। सर्जिकल स्ट्राइक। प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2016 में उरी हमले के बाद पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए भारतीय सेना के साथ मिलकर सर्जिकल स्ट्राइक करने के फैसला लिया। एयर स्ट्राइक। इसके बाद उन्होंने साल 2019 में फरवरी में हुए पुलवामा हमले के बाद देश के सभी सुरक्षा बलों को पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी प्रकार का एक्शन लेने के लिए खुली छूट दे दी, जो कि बहुत ही बड़ा ऐलान था। इसके बाद फरवरी में ही वायुसेना द्वारा एयर स्ट्राइक की गई थी। ऊपर दिए हुए मुख्य कार्यों के अलावा प्रधानमंत्री जी खाते में आने वाले कुछ अन्य कार्य, जैसे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत, गुजरात में स्टैचू ऑफ लिबर्टी का निर्माण, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक का निर्माण आदि भी है। इसके अलावा विदेशी निवेशों के साथ मिलकर भारत में बुलेट ट्रेन लाने जैसे कार्यों में भी मोदी जी ने अपनी अहम भूमिका निभाई है। इन सभी के साथ ही मोदी जी ने पड़ोसी देशों के साथ संबंधों को मजबूत करने और दुनिया के अन्य देशों के साथ संबंधों को सुधारने के लिए बहुत बड़ा संकल्प भी दिखाया है। यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे इसी वादे के साथ। जय हिंद, जय भारत।